Kota नगर nigam भवन में आज भीषण आग लग गई। आग भवन के कमरा नंबर तीन सौ तीन में लगी, जिसके बाद वहां हड़कंप मच गया। वहां मौजूद कर्मचारियों और सुरक्षा कर्मियों ने तत्काल अग्निशमन विभाग को सूचना दी। एक के बाद एक मौके पर पहुंची चार दमकलों की मदद से आग पर काबू पाया गया। आग से कमरा नंबर तीन सौ तीन में रखा ज्यादातर रिकॉर्ड जलकर खाक हो गया। बताया जा रहा है कि ये कक्ष हेल्थ ऑफिसर का था और सफाई से लेकर करोड़ों रुपए के टेंडर जारी किए जाने से संबंधित रिकॉर्ड रखे हुए थे और उसी में से अधिकतर रिकॉर्ड जलकर खाक हो गए। सूचना मिलने पर दोनों निगमों के आयुक्त, महापौर व उप महापौर भी मौके पर पहुंचे। बताया जा रहा है कि आग की भेंट चढ़े दस्तावेज काफी महत्वपूर्ण थे। सवाल ये भी उठ रहा है कि पूरे नगर nigam भवन में सिर्फ इसी कक्ष में आग लगना आश्चर्य का विषय है। उधर nigam में लगी आग के दौरान बड़ी लापरवाही भी देखने को मिली। नगर nigam के अग्निशमन अधिकारियों ने nigam भवन में लगे fire उपकरण चेक नहीं किए। यहां लगे अधिकतर उपकरणों पर धूल जमी नजर आई। कई उपकरण तो इस्तेमाल करने के लायक भी नहीं थे।
काम कर रहा है वो। हाँ, एक्चुअली वो आते ही हमने गाड़ियाँ ले आए थे तो गाड़ी के काम ले लिया हमने सीधा।
ये सारा सिस्टम चालू है
हाँ चालू है।
तो उस समय में क्यों नहीं चलाया गया इसको?
किस समय?
रिकॉर्ड जलता रहा।
नहीं, रिकॉर्ड जला जब जब तक हमने आते ताला तोड़ के मैं गाड़ियाँ साथ लेके आए थे तो उसी से काम कर लिया ना हमने, प्रेशर उसका
nigam नगर nigam सभी भवनों को
यहाँ पर मौजूद है पहले से, उसको क्यों इस्तेमाल नहीं किया? मतलब कारण
जैसे हम पहुंचे, जब तक हमारे पास में जो साधन था ना, हमने उसका सदुपयोग सीधा सीधा कर लिया सर।
तो फिर ये वाला सिस्टम हटा देना चाहिए।
नहीं क्यों, ये तो है ना, यदि इमरजेंसी में हम लेट पहुंचते या थोड़ा लेट होते हैं तो तब तक वो काम या जैसे सूचना
महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट तो जल चुके हैं इसमें।
नहीं, अभी तक तो ऐसा कुछ भी नहीं है।
इस तरह का रिकॉर्ड
ये सब जन स्वास्थ्य का जो टेंडर्स वगैरह होते हैं उससे रिलेटेड ही पूरा रिकॉर्ड है। अभी तक तो सामने आया है कि शायद शॉर्ट सर्किट से आग लगी है। अगर शॉर्ट सर्किट से लगी है तो उसके भी हम पुख्ता प्रबंध करेंगे कि शाम को जाते वक्त जो कर्मचारी जिस कमरे में बैठते हैं, अधिकारी जिस कमरे में बैठते हैं, उसकी सारी लाइट्स ऑफ करें, उनकी एम सी बी ऑफ करें, ताकि इस तरह का दोबारा से घटना नहीं हो।
बहुत महत्वपूर्ण थे कागज।
सरकारी कागज़ तो कोई सा भी वो महत्वपूर्ण ही होता है। अब ये तो जब ज़रूरत पड़ेगी और पता लगेगा कि ये जल गया है तभी इसका पता लग पाएगा कि ये कितना महत्वपूर्ण था। लेकिन सरकारी तो हर कागज़ महत्वपूर्ण होता है, चाहे वो छोटा सा भी कागज़ क्यों नहीं हो।
नगर nigam में fire फाइटिंग सिस्टम लगने के बावजूद भी वो कार्य नहीं कर पाया।
इसकी भी जांच करवाई जाएगी और अगर इस तरह का है तो जो भी दोषी होगा उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे।
कोटा की खबरों से अपडेट रहने के लिए यूट्यूब पर Subscribe करें kotakhabar डॉट कॉम पर और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें।